हेलो एवरीवन, आज है 12 मई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NCC लिमिटेड के बारे में। 62 रुपीस का शेयर है और एक्सपेक्टेड था कि नतीजे जो इनके अच्छे आए थे शायद शेयर में तेज़ी आएगी, लेकिन तेज़ी नहीं आई है, गिरावट है, लेकिन थोड़ी सी गिरावट है, उतनी बड़ी गिरावट नहीं है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भैया NCC लिमिटेड के शेयर में खरीदारी के मौके हैं कि नहीं। और राकेश जी ने हाल फिलहाल में ही NCC में अपनी होल्डिंग लंबे समय से वो होल्ड तो कर ही रहे, लेकिन साथ में उन्होंने बढ़ाई है पिछले क्वार्टर में। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भैया खरीदारी के मौके 62 रुपीस के आसपास है कि नहीं, और है तो कहां पर है। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो NCC लिमिटेड का जो शेयर है वो 62 रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है और अगर हम बात करें पिछले एक महीने में तो साढ़े ग्यारह प्रतिशत तक टूट चुका है। 71 रुपीज़ से टूटकर लगातार नीचे आया है। नतीजे अच्छे नतीजे भी इसको बचा नहीं पाए। एक साल की अगर हम बात करें तो 21% की गिरावट देखने को मिली है। बीच बीच में क्या था कि गिरावट आई लेकिन थोड़ा बहुत संभलता नजर आया, फिर टूट गया, लेकिन एंड ऑफ the day अगर आप देखो तो ये नीचे की तरफ जा रहा है। पाँच साल की अगर हम बात करें तो पाँच साल नहीं, ओवरऑल ही बात करें थे मैक्सिमम, तो यहाँ पर आप देखो कि ये वो कंपनी है जहां पर तेजी अगर आती है तो बहुत बड़ी आती है, गिरावट भी आती है तो भैया ऐसी ही गिरावट भी देखने को मिलती है। आप देख सकते हैं कि 2003 से लेकर 2007 का जो वक्त था वो बहुत ही शानदार था इनके लिए, बढ़िया भागा ये शेयर, लेकिन उसके बाद एक बहुत बड़ा करेक्शन आया। 2007 से 2009 का जो पूरा दो साल का वक्त था वो बहुत खराब रहा इनके लिए। फिर तेजी बनी, बढ़िया रफ्तार पकड़ी एक साल में, वापस तीन साल तक भैया कंपनी में कोई कुछ नहीं था तीन साल तक, फिर रफ्तार पकड़ी, फिर टूटा, फिर रफ्तार पकड़ी, फिर टूटा। तो देखो पहली चीज़ तो ये कि मुझे लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर अभी के लिए अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए डेफिनेटली यहाँ पर बढ़िया मौके बन सकते हैं। नीचे की तरफ टूटता है, खरीदारी के मौके बनेंगे, ऊपर की तरफ जाएगा, बेचो और भागने वाले मौके यहाँ पर बनेंगे। NCC को लेकर अगर हम देखें तो कंपनी Smallcase है, स्मॉल कैप शेयर है, 3735 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स भी देखें तो 70 लाख के आसपास के इसके वॉल्यूम्स देखने को मिल रहे हैं। कंपनी को लेकर इनके नतीजे के बारे में बात करें तो भैया कंपनी के जो रिजल्ट्स हैं वो शानदार है। सबसे पहले उसी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देखो तो जो कंपनी की इनकम हुई है वो हुई है 3500 करोड़ के आसपास, 3500। जो अगर बात करें हम तो इससे पहले 3000 करोड़ थी पिछले क्वार्टर में, ठीक है। और यहाँ पर सबसे बढ़िया जो इन्होंने धमाका किया है वो किया है प्रॉफिट्स में, 240 करोड़ से भी ज़्यादा का मुनाफा कमाया है, जो पिछले क्वार्टर में सिर्फ 76 करोड़ के आसपास हुआ करता था। तो कंपनी ने बढ़िया प्रॉफिट कमाया है, बढ़िया रेवेन्यू कमाया है। जैसे कि यहाँ पर आप देख लो तो सीधे सीधे 3490 करोड़ के आसपास की इनकम हुई है, जो पिछले क्वार्टर में थी तीन हज़ार बत्तीस करोड़, पंद्रह परसेंट का ग्रोथ है। लेकिन कहाँ सबसे बड़ा ग्रोथ आया? प्रॉफिट में आया। 240 करोड़ से भी ज़्यादा का मुनाफा कमाया, जो पिछले क्वार्टर में सिर्फ 76 करोड़ हुआ करता, मतलब दो सौ सोलह परसेंट का ग्रोथ कमाया इन्होंने। दूसरी ओर अगर हम इनको कंपेयर करें पिछले साल से, तब भी एक अच्छा ग्रोथ है। रेवेन्यू में 22 से 23 परसेंट का ग्रोथ है, क्योंकि पिछले साल इसी क्वार्टर में 2840 करोड़ का इनका रेवेन्यू था, इस बार 3500 करोड़ के आसपास है। और प्रॉफिट दो सौ, दो सौ चालीस करोड़ का इस बार हुआ है, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में 116 करोड़ था, तो 107 परसेंट का ग्रोथ है। तो कंपनी ने भैया बढ़िया प्रॉफिट कमाया है और काफ़ी चीज़ें यहाँ पर बेहतर लग भी रही है। और पूरे फाइनेंशियल ईयर की बात करें तब तो छक्के चौके मारे हैं यहाँ पर। कोविड वाले माहौल में भी आप देखें तो 8000 करोड़ का इनका जो रेवेन्यू था, टोटल रेवेन्यू 8065 करोड़ का फाइनेंशियल ईयर 2021 में, वो बढ़कर हुआ 11,200 करोड़, मतलब 39% का ग्रोथ आया यहाँ पर रेवेन्यू में। और प्रॉफिट में देखा जाए तो जो प्रॉफिट पिछले पूरे फाइनेंशियल ईयर 2021 में 270 करोड़ के आसपास का था, वो अब 280 करोड़ से भी ज़्यादा हो गया है। 80% का ग्रोथ एक साल में। तो कंपनी का ग्रोथ बढ़िया है, चाहे हम इनकम की बात करें या चाहे हम बात करें इनके प्रॉफिट्स की। और कंपनी ने डिविडेंड भी अनाउंस किया है दो रुपये का, दो रुपये पर शेयर का डिविडेंड भी NCC लिमिटेड की तरफ से अनाउंस किया गया है। NCC में राकेश जी की बहुत बड़ी होल्डिंग है और लंबे समय से वो इसको होल्ड कर रहे हैं, अपनी होल्डिंग को बेचा नहीं है, लेकिन पिछले क्वार्टर में अपनी होल्डिंग को इवेंचुअली बढ़ाया है, बेचा नहीं है, बढ़ाया है। यहाँ पर देखें तो according to money control user 14% लोग कह रहे हैं बेच दो और 86% लोग कह रहे हैं खरीदो। यहाँ पर आप देखोगे तो रेवेन्यू के बारे में ऑलरेडी काफ़ी कुछ डिस्कस कर ही चुके हैं। यहाँ पर NCC को लेकर अगर देखा जाए तो खरीदारी के सही मौके भी है, क्योंकि शेयर ओवरबॉट जोन में नहीं है और पी रेशियो बहुत कम हो चुका है 7.96, जो सेक्टर पी 50 से काफ़ी कम है। और यही वजह है कि 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। और खरीदारी करने का सही मौका भी है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर कह सकते हो, दो रुपये पर शेयर का जो डिविडेंड है वो खराब तो नहीं है पहली चीज़, लेकिन लॉन्ग टर्म में पैसा बनाकर नहीं दिया है। जैसे कि आप ग्राफ देख सकते हो कि जब भी भागा है टूटा है, भागा है टूटा है, लॉन्ग टर्म में पैसा नहीं बनाकर दिया है इसने, मतलब बैंक एफडी जितना भी पैसा बनाकर नहीं दिया है। करंट प्राइस डेफिनेटली कह सकते हो कि कम है इनकी इंस्ट्रिक वैल्यू से। NCC लिमिटेड में देखा जाए तो according to money control, sorry according to ticket है 19.68% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 12.23 mutual funds, 0.03 domestic institution, 8.89% FIs के पास है और 59.18% की एक बहुत बड़ी होल्डिंग जो है वो रिटेल और अदर पार्टीज के पास देखने को मिल रही है।
NCC बढ़िया नतीजे हैं, शानदार रिजल्ट्स है। एक्सपेक्टेड था कि भैया थोड़ी बहुत तेज़ी आए, लेकिन मार्केट जो है वो डेफिनेटली तेज़ी के मूड में नज़र नहीं आ रहा है और NCC में भी उसका असर हमें देखने को मिला ज़रूर है। लेकिन मैं कहूँगा कि मुझे ये कंपनी पसंद आती है, लेकिन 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 अगेन ध्यान से सुनिए भैया, पसंद आती है इसका मतलब ये नहीं कि आप खरीदारी कर लो यहाँ पर, ठीक है। खरीदारी करने के मौके ज़रूर है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, शॉर्ट टर्म के लिए। अगर साठ रुपए के नीचे आपको NCC लिमिटेड का शेयर मिलता है तो डेफिनेटली आप एक बार के लिए खरीदारी कर सकते हो। लेकिन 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 देखो, मार्केट थोड़ा सा पैनिक जोन में है, मार्केट थोड़ा सा प्रेशर में है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप एक किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर खरीद लो। अगर मान लीजिए कि आपको 500 शेयर खरीदने हैं तो साठ रुपए के नीचे अगर शेयर जाए तो 200 क्वांटिटी आप ऐड कर सकते हो। पचास रुपए के लेवल के आसपास आप चाहो तो बाकी की क्वांटिटी और 200 क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। उससे नीचे अगर बहुत ही खराब और वर्स्ट केस में जाए तब जाके थोड़ी बहुत क्वांटिटी तब आप ऐड करके चल सकते हो। हालांकि चांसेस पचास रुपए से नीचे जाने के थोड़े से कम ही लग रहे हैं, लेकिन अगर बहुत ख़राब सिचुएशन में अगर जाता है, क्योंकि मार्केट जिस तरीके से टूट रहा है कहना मुश्किल है, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से जो आरबीआई की जो अनाउंसमेंट थी उसका कहीं ना कहीं बहुत बड़ा इम्पैक्ट ज़रूर देखने को मिल रहा है। इन्फ्लेशन बहुत तेज़ी से यहाँ पर बढ़ भी रहा है। और दूसरी ओर अगर हम यहाँ पर यह भी सोचने की बात करें तो आरबीआई ने जो रेपो रेट बढ़ा दिया है, जो रेट बढ़ा दिया है, उन्होंने एक झटके में बढ़ाया है। कोई अनाउंसमेंट नहीं, मतलब कोई पहले से कोई प्रिपरेशन नहीं, कुछ नहीं, एक झटके में बढ़ा, तो डेफिनेटली मार्केट उसे पैनिक में आया ज़रूर, ठीक है। और एक्सपेक्टेड था कि भैया मार्केट थोड़ा सा पैनिक में ज़रूर आएगा उससे, अगर ऐसा कुछ होता है तो। और जब भी ऐसा कुछ होगा, ये एक्सपेक्टेड था कि दो तीन महीने के लिए मार्केट प्रेशर में रहेगा, तो दो तीन महीने तक मार्केट प्रेशर में रहेगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि लगातार टूटेगा ही टूटेगा, थोड़ा बहुत बाउंस बैक भी करेगा, थोड़ा बीच बीच में थोड़ा बहुत टूटेगा भी सही, लेकिन मार्केट अब साइडवेज में आपको थोड़ा कुछ वक्त के लिए देखने को मिल सकता है। तो यही कहूँगा कि ऐसे में गिरावट अगर आती है अच्छी कंपनी में जहां पर खरीदारी के मौके बनते हैं तो धीरे धीरे ऐड करके चल सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन NCC लॉन्ग टर्म के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। यही कहूंगा आपसे कि साठ के नीचे मिलता है खरीदारी के मौके हैं, सत्तर के ऊपर जाता है प्रॉफिट लेकर निकलने वाले मौके बनेंगे। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NCC लिमिटेड के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.